केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने मंगलवार को घोषणा की कि इस साल दादा साहब फाल्के पुरस्कार बॉलीवुड की दिग्गज अभिनेत्री आशा पारेख को दिया जाएगा। यह प्रतिष्ठित पुरस्कार प्राप्त करने वाली वह बावनवीं हस्ती होंगी। अनुराग ठाकुर ने कहा कि आशा भोसले, हेमा मालिनी, उदित नारायण झा, पूनम ढिल्लों और टी एस नागभरण की सदस्यता वाली दादा साहब फाल्के समिति ने अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में आशा पारेख को पुरस्कार देने का फैसला किया है। आशा पारेख अपने दौर की हाईएस्ट पेड एक्ट्रेसेज में से एक रही हैं। उन्होंने पंजाबी, गुजराती और कन्नड़ फिल्मों में भी काम किया। उन्होंने अपनी खुद की प्रोडक्शन कंपनी भी लॉन्च की थी और टीवी शोज भी बनाए। उन्हें साल उन्नीस सौ बानवे में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। अनुराग ठाकुर ने आशा पारेख के बारे में कहा, उन्होंने पंचानवे से ज़्यादा फिल्मों में काम किया और उन्नीस से 2001 तक केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड की अध्यक्ष रहीं। सिनेमा के क्षेत्र में सर्वोच्च पुरस्कार दादा साहब फाल्के हर साल राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में प्रदान किया जाता है। इस साल यह कार्यक्रम 30 सितंबर को आयोजित किया जाएगा, जहां राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू एक्ट्रेस आशा पारेख को पुरस्कार प्रदान करेंगी। सुपरस्टार रजनीकांत को पिछले साल इस अवार्ड से नवाजा गया था। मैं धर्मवीर भारती, V.k film news से।